जय माता दी। आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं वट सावित्री का व्रत के लिए, उस पूजा के लिए हमें किन किन चीज़ों की उस दिन आवश्यकता होती है, वो चीज़ें मैं आपको ए टू जेड इस video में बताने वाला हूं। अभी सही कॉपी और कलम ले लीजिए, एक एक चीज़ें नोट कर लीजिए, इनमें से टिक कर लीजिए क्या क्या चीज़ आपके यहाँ पहले से है और क्या क्या चीज़ें आपको खरीदनी होगी, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से बहुत सारी जगह में पूरा का पूरा मार्केट अभी भी नहीं खुला हुआ है, तो सामान की दिक्कत आपको हो सकती है। एक एक चीज़ें टिक करें और जो चीज़ें नहीं है आपके पास उसे लाने की कोशिश करें। अगर नहीं मिल पाए कोई चीज़ तो इसके बाद मैं एक video लाने वाला हूँ, तो कैसे उस चीज़ के बदले आप अपनी पूजा को कर सकते हैं और पूरा फल प्राप्त कर सकते हैं, इस पे भी एक video में लाऊंगा। अगर आप ऐसा video चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर निश्चित तौर पर बताइए। तो आइए जानते हैं वट सावित्री की पूजा के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है। मुझे उम्मीद है अभी तक आपने अपनी कॉपी और कलम निकाल ली होगी, तो लिखना स्टार्ट कीजिए। वट सावित्री की पूजा के लिए सबसे पहले जो भी व्रती हैं उनके लिए स्वच्छ कपड़ा होना आवश्यक है। स्वच्छ कपड़ा भी कैसा, जिसमें कि कहीं भी काला रंग ना हो, लाल पीला ऐसा वस्त्र। तो लाल रंग की साड़ी सबसे उत्तम होती है। बस उसमें ये ध्यान ले लें कि कहीं भी थोड़ा भी काला उसमें रंग नहीं होना चाहिए, ये अच्छा नहीं माना जाता है। अगर ना हो पाए तभी काला रंग लगा हुआ हल्का फुल्का भी चल सकता है, वरना देखें कोई ऐसी साड़ी जो कि अखंड भी हो, जिसको कभी आपने पहना नहीं हो और उसमें कहीं से भी कोई काला रंग ना हो। तो एक पूरा सेट कपड़े का आपको उस दिन चाहिए होगा व्रती के लिए। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण चीज़, बरगद का पेड़। बरगद का पेड़ अक्सर शहरों में, मंदिरों में होता है या कहीं-कहीं सड़क के किनारे भी होता है। अगर बरगद के पेड़ के पास पहुंचना संभव नहीं हो पाए लॉकडाउन की वजह से, तो आपको बरगद के पेड़ का डंठल भी चाहिए होगा, ताकि आप गमले में कहीं मिट्टी में अपने घर पे ही लगाकर उसकी पूजा कर पाएँ। तीसरा महत्वपूर्ण चीज़ है बांस से बना हुआ पंखा। बांस से बना हुआ पंखा चाहिए आपको। अगर पंखा उपलब्ध नहीं हो पाए तो इसके लिए मैं एक और video लाने वाला हूँ, एक एक चीज़ें आपको बताऊंगा उसमें। अगर एक चीज़ उपलब्ध ना हो पाए तो उसके बदले क्या उपयोग आप कर सकते हैं। फिलहाल आप लिखिए बांस का पंखा। उसके बाद आप लिखिए बरगद के पेड़ पे लपेटने के लिए आपको धागा चाहिए होगा। धागा कैसा चाहिए होता है? कच्चा धागा चाहिए होता है और लाल रंग का भी धागा होना चाहिए। तो ऐसे में मौली का धागा जो होता है वो उत्तम होता है। लिख लीजिए मौली बरगद के पेड़ पे लपेटने के लिए। और आपको ज़्यादा करके धागा चाहिए होगा क्योंकि सात बार बरगद के पेड़ को लपेटते हैं, तो उस हिसाब से धागा जरूर रखें। उसके बाद लिखिए मिट्टी का दिया। मिट्टी का दिया भी आपको चाहिए होगा उस दिन बरगद के पेड़ के नीचे जलाने के लिए।
उसके बाद लिखिए मौसमी फल। मौसमी फल चार से पांच तरह का निश्चित तौर पे होना चाहिए, जितना अच्छा हो पाए उतना बेहतर है। मौसमी फल जैसे आम, लीची, सेब, संतरे, जो भी मौसमी फल आपको उपलब्ध हो पाए आपके आसपास, वो मौसमी फल रखिए। इसके अलावा आपको चाहिए होगा लाल वस्त्र। लाल वस्त्र माँ सावित्री को चढ़ाने के लिए, अर्पित करने के लिए, जो कि बरगद के पेड़ के नीचे आप अर्पित करेंगे, उसके लिए लाल वस्त्र आपको चाहिए होगा। लाल वस्त्र के अलावा आपको चाहिए होगा सिंदूर, कुमकुम और रोली। उसके बाद आपको चाहिए होगा घर का बना हुआ कोई ना कोई पकवान, जैसे ठेकुआ वगैरह होता है, कोई भी मीठा पकवान जो होता है घर का बना हुआ, वो आपको चाहिए होगा। इसके बदले मिठाई भी ले सकते हैं। ये दोनों में से कोई भी एक चीज़ होनी चाहिए। मिठाई हो सकता है आपके यहाँ दुकान नहीं खुला हो मिठाई का, तो ऐसे में घर में पकवान बना लें या मिठाई का कोई इंतजाम कर लें। उसके बाद आपको चाहिए होगी अक्षत, हल्दी और सोलह श्रृंगार की सामग्री। सोलह श्रृंगार की सामग्री चढ़ाने के लिए आप अपने श्रृंगार के लिए तो रखेंगे ही, वो तो आपके पास होगा भी पहले से, लेकिन चढ़ाने के लिए भी आपको चाहिए होगा। अब पूजा कैसे करनी है वो आपको मैं आगे बताता हूँ। तो इन चीज़ों की आपको जरूरत पड़ने वाली है उस दिन। अब आइए जानते हैं कैसे पूजा करनी है आपको। इस दिन क्या करें, सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में उठें और सुबह सुबह उठकर घर की साफ सफाई पहले निपटा लें। उसके बाद स्नान ध्यान करके पवित्र वस्त्र को धारण करें और पवित्र वस्त्र को धारण करने के बाद सबसे पहले सोलह श्रृंगार कर लें, अच्छे से अपना श्रृंगार कर लें। श्रृंगार करने के बाद सूर्यदेव को अर्घ दें। अर्घ देने के बाद अपनी दैनिक जो पूजा होती है वो पहले निपटा लें। ऐसा नहीं कि कोई खास पर्व त्योहार है तो उसी में लग गए, अपनी दैनिक पूजा को तो निश्चित तौर पे करिए। पहले माँ गौरी की पूजा करते हैं जो सुहागिन स्त्री, माँ गौरी की पूजा करिए। जो भी पूजा आप हर रोज करते हैं वो पहले पूजा कर लें। उसके बाद एक बांस की टोकरी लें, उसमें जितना भी ये पूजा का सामान बताया मैंने अच्छे से अरेंज करके रख लें। एक चीज़ की आपको और ज़रूरत पड़ेगी, एक पीतल के लोटे में जल भरकर एक दिन पहले ही रख दें। ये जल की आपको ज़रूरत होगी पूजा करने के लिए। ये मैं बताना भूल गया था, क्योंकि पीतल का लोटा हर घर में होता ही है, तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ती पीतल का लोटा लाने की। पीतल के लोटे में जल भरकर एक दिन पहले ही रख दें। तो ये जल भरा हुआ लोटा, इसमें थोड़ा गंगा जल भी डाल सकते हैं और सारा सामान, जितना भी सामान मैंने पूजा का बताया वो सभी एक बांस की टोकरी में अरेंज कर लें, क्योंकि बांस बहुत ही शुभ माना जाता है, स्वच्छ माना जाता है। तो बांस की टोकरी में सब कुछ अरेंज कर लें और नज़दीक में किसी बरगद के पेड़ के पास, और जैसा कि मैंने बताया आपको, अगर अपने घर पे ही आपने टहनी लगा ली है तो टहनी के पास पहुंच जाएं और पूजा की शुरुआत सबसे पहले जल अभिषेक करने से करें। पहले बरगद के पेड़ पे थोड़ा जल अर्पित करें। उसके बाद माँ सावित्री को वस्त्र और सोलह श्रृंगार की सामग्री जो मैंने आपको लिखाई थी वो अर्पित करें। उसके बाद फल, फूल, पूरी, पकवान सभी कुछ बरगद के पेड़ के नीचे जड़ के पास अर्पित करें और बरगद के पेड़ को इस तरह से पंखा झेलें। उसके बाद रोली लें, रोली से एक बार बांध दें बरगद के पेड़ को और सात बार उसकी परिक्रमा कर लें। हर बार परिक्रमा करने के बाद इस तरह प्रणाम करें और थोड़ा जल अर्पित करें, परिक्रमा करें, प्रणाम करें, थोड़ा जल अर्पित करें, परिक्रमा करें, थोड़ा जल अर्पित करें, प्रणाम करें। इस तरह से सात बार आपको करनी है परिक्रमा बरगद के पेड़ की। और सात बार वो कच्चा धागा जो रोली का धागा है वो लपेटना भी है, चाहे आप जिस तरह के बरगद के पेड़ के पास है उस तरह। उसके बाद बरगद के पेड़ को दंडवत प्रणाम करें और बरगद के पेड़ से इस तरह गले मिलें, जिस तरह से किसी व्यक्ति से गले मिलते हैं लोग उस तरह से बरगद के पेड़ से गले मिलें और पंखा झेलें बरगद के पेड़ को। और उसके बाद कथा जरूर सुने, वट सावित्री की कथा जरूर सुने। कथा मैंने सुनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके कथा निश्चित तौर पे सुनिए उस दिन। उसके बाद जिस पंडित जी से भी आपने कथा सुनी है उनको दक्षिणा जितनी भी राशि हो पाए उतनी जरूर दें। बिना दक्षिणा के कथा सुनने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो जरूर कथा सुनने के बाद दक्षिणा अर्पित करें। अब अपने घर पे आ जाएं और सबसे पहले पति का पैर धोएं, चरण धोएं। जो जल बचा हुआ था पूजा का उसी जल से पति के पहले चरण धो लें। उसके बाद पति को पंखा झेलें और पति से एक बार गले मिल लें। गले मिलने के बाद जो पूजा का प्रसाद था वो प्रसाद पहले ग्रहण करें। उसके बाद उस दिन नमक नहीं खाने का विधान है। कुछ कुछ लोग पूरा ही व्रत करते हैं, निर्जला व्रत करते हैं। कुछ कुछ लोग खीर वगैरह खाते हैं, मीठा चीज़ खाते हैं, कुछ लोग सिर्फ फल खाते हैं। तो जैसी भी आपकी चल पाए, जैसा भी आप व्रत रख पाए, उस तरह का व्रत आप उसके बाद रख सकते हैं। अगले दिन सुबह ही अपनी नित्य क्रिया से निवृत्त होकर पूजा पाठ करके नॉर्मल जो भी खाद्य पदार्थ आप खाते हैं उस तरह का खाना पीना खा सकते हैं। तो ये तो रही विधान की बात और क्या-क्या सामान आपको इस दिन चाहिए होगा। तो मित्रों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक तो जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में जय माता दी लिखें। अगर आप इस विषय में कुछ और भी जानना चाहते हैं तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर पूछें। तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तो देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।